और आज इस प्रोड़क की में बात करने वाली हूँ इसे खरीदने का मेरा कोई भी राधा नहीं था मगर आप तो जानते हैं दिल फिसल फिसल जाता है और खास करके जब आप मैक के स्टोर में जाते हैं तब क्या एक ही प्रोड़क से आपके चेरे का ट्रांस्फोमेशन हो सकता है और चेरा खिला खिला नजर आ सकता है यदि आपको ये transformation देखना है तो मैंने इस product review में ये demo पेश किया है वीडियो को अन तक जरूर देखिए, चैनल से जुड़े रहिए Hello friends, welcome back to my product review channel जहां पर मैं आपके लिए hair care, skin care और makeup products के honest reviews पेश करती हूँ जिस पर आप पूरा-पूरा भरोसा कर सकते हैं और ये जो beautiful pink shade आप देख रहे हैं, ये है MAC Cosmetics की Maximum Meher Matte Lipstick की shade number 608 तो चलिए शुरू करते हैं product review मैं गई थी back के store में कुछ और चीज़े खरीदने के लिए मगर आपको तो पता है, ये दिल फिसल फिसल जाता है और खास कर जब आप जाते हैं MAC के बड़े store में और ये सुन्दर से pink shade आप जो देख रहे हैं, ये है MAC Cosmetics की Maximal Meher Matte Lipstick shade shade number 608 It was just too good to ignore, इस temptation को मैं कैसे बना कर सकती भला फिर मैंने मेरे दिल को समझा लिया और ये regular pack ना खरीदते हुए मैंने खरीदी Maximal Meher Matte Lipstick shade number 608 एक mini pack में थोड़ी pricey जरूर है, मगर you are worth it, L'Oreal जो कहता है तो चलिए शुरू करते हैं इस product का review और इसका demo अगर आप देखना चाते हैं तो वीडियो को अंतक जरूर देखें यदि आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को subscribe करना ना भूले वीडियो अच्छा लगता है, तो लाइक देना भी ना भूले सबसे पहले इसका ये sleek packaging देखते हैं इसकी MRP है 1650, ये थोड़ा pricey जरूर है, मगर इसका regular size आप खरीदना नहीं चाते तो ये mini lipstick आप जरूर ट्राइ कर सकते हैं Mac mini आता है, classic black bullet style case में, ये कितना sleek है और travel friendly भी है perfect for party wear clutches, जहां आपको एक mini lipstick बहुती convenient रहेगा इसकी एक beautiful shade makes it worth its price ये एक muted dusty rose pink shade है और matte finish में आता है ये neutral pink काफी सारे skin tone पर जरूर सूठ होगा, जो subtle भी है और cheek भी Mac cosmetics की maximal matte ये एक नई range है और ये जो shade है ये एक नया और trending lipstick है matte finish होने के बावजूत ये lips को immediately moisturize करता है ये lips को condition करता है और इसमें है coconut oil, organic cocoa butter, organic shea butter जो lips को नरिश करते हैं और 8 घंटों तक moisture बनाए रखने में मदद करते हैं इसका formula है non feathering और non bleeding और इसका long wear effect 12 घंटों तक है ऐसा company का वादा है, non caking और non flaking ऐसा ये एक comfortable wear matte lipstick है चलिए इसे मैं dry करती हूँ, इसका texture आप देख सकते हैं काफी soft और smooth है, effortlessly glide होता है बस 2 या 3 stroke में ही अच्छा coverage देता है और मेरे लिए ये काफी है ये matte जरूर है, लेकिन dry या cake की feel नहीं होता है It's a perfect rosy lip transformation MAC Cosmetics का Maximal Meher Matte Lipstick Shared No.60 देखिए इस एक lipstick से मेरा चेहरा कितना खिला-खिला लग रहा है मैं मेरी इस impulsive shopping से बड़ी खुश हूँ क्योंकि ये जो share है, ये मेरा सबसे favorite shade है आप इससे पहनिए, casual dinner के लिए, office के लिए, या फिर date पर ये understated है, subtle है, मगर किसी भी occasion के लिए बहुत ही सुन्दर सा color pop दे रहा है तो इसके pros क्या है, सबसे पहले तो ये shade मेरा favorite shade रहा है ये किसी भी skin tone पर ज़रूर जचेगा दूसरा इसका texture मुझे बहुत ही पसंद आया, ये बहुत ही soft है, smooth है अच्छी तरसे glide होता है, अच्छी तरसे spread होता है तीसरा, ये matte ज़रूर है, मगर dry या cakey feel नहीं होता, बहुत ही comfortable है मैं matte lipstick की fan नहीं हूँ, मगर ये एक exception है तो इसके cons क्या है, थोड़ा pricey ज़रूर है, मगर mini lipstick लेकर आप इसे try ज़रूर कर सकते है और दूसरी चीज, मेरे अनुबव में ये non transferable या waterproof नहीं है मगर इसी वज़र से ये lips पर काफी comfortable है ये mini pack आपके party clutch में आराम से रहेगा और इससे आप time to time touch up भी कर सकते मैं इस impulsive shopping से बड़ी खूश हूँ, मेरे पैसे मुझे नहीं लगता है waste हुए है after all थोड़ा सा indulgence करना जरूरी भी है और एक अनुखा lipstick मैंने review किया है जिसका color skin tone के अनुसार अलग-अलग होता है जैसे chamelion अपने colors change करते रहता है इस अनुखी lipstick का color skin tone के अनुसार अलग-अलग रहता है आप believe नहीं करेंगे मगर ऐसा product है और ये है Clinique का Almost Lipstick Black Honey यदि आप ये review देखना चाते हैं तो इसकी link मैंने इस वीडियो में दी है आप जरूर देख लीजिए तो आज के इस lipstick review में इतना ही चैनल को subscribe जरूर करें ताकि हम regularly इसी प्रकार मिलते रहें प्रकार मिलते रहें